हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जहाँ पे आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक छोटी सी प्यारी सी क्यूट सी और इंपॉर्टेंट सी वीडियो, जो कि आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे COST ORIENTED PRICING का एक टॉपिक। किसके लिए इंपॉर्टेंट है? अगर आप मार्केटिंग पढ़ रहे हो, मार्केटिंग में भी स्पेशली अगर आप प्राइसिंग के बारे में पढ़ रहे हो, प्राइसिंग डिसीजन के बारे में पढ़ रहे हो, then this topic is important for you. So let's start this topic. बच्चे देखिए, प्राइसिंग किसी भी प्रोडक्ट को आप बनाते हो, मार्केट में बेचना चाहते हो, लेट सपोज आप कोई भी बिजनेस शुरू कर रहे हो तो आप कुछ ना कुछ वहाँ पे या तो कोई गुड्स बेच रहे होगे या फिर कोई सर्विसेज बेच रहे होगे या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन करके बेच रहे होगे। लेट सपोज मैं कोई गुड्स बेच रही हूँ, लेकिन अब वो मैं किस प्राइस पे बेचूंगी, that is a very important question, क्योंकि यहाँ पे जब तक मुझे यही नहीं पता मुझे किस, किस प्राइस पे बेचना है, या फिर अगर मैंने सही तरीके से इसका फैसला नहीं लिया है तो मैं अपने बिजनेस में जो है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करके खड़ी हो जाऊँगी या कोई ना कोई बड़ी प्रॉब्लम या इश्यूज जो है आ जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप एक अच्छा प्रॉफिट कमाना चाहते हो तो वहाँ पे भी आपको जो है प्राइस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और वहाँ पे आपको ये जानना ज़रूरी है कि किस प्राइस पे बेचूं कि मुझे अच्छे से प्रॉफिट हो जाए, जो मैं प्रॉफिट चाहता हूँ। साथ ही साथ जो कस्टमर में मार्केट्स हैं उनको भी ये प्राइस बहुत ज़्यादा ना लगे, क्योंकि अगर कस्टमर्स को बहुत ज़्यादा प्राइसिंग लगेगा तो वो ख़रीदेंगे नहीं। तो यहाँ पे COST ORIENTED PRICE जो है एक ऐसा मेथड है जहाँ पे आप अपना प्राइस डिसाइड करते हो कि आप किस प्राइस पे माल बेचोगे। देखो बच्चे, सिंपल सी बात है, जब आपको डिसाइड करना है कि किस प्राइस में मैं माल को बेचूं, तो ये जानने के लिए आपके पास डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं, कई मेथड्स होते हैं, जिसमें से एक मेथड आपका ये है COST ORIENTED PRICING। तो ये एक तरीके से मेथड है जहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट का प्राइसिंग करने के लिए इसका प्रयोग करते हो। COST ORIENTED PRICING, जिसको हम कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग यानी कि कॉस्ट को बेस बना करके प्राइस करना, इस नाम से भी जानते हैं, या फिर cost plus pricing, cost plus pricing के नाम से भी जानते हैं। तो इसके तीन नाम हो गए, COST ORIENTED PRICING, दूसरा कॉस्ट बेस्ड प्राइसिंग, तीसरा कॉस्ट प्लस प्राइसिंग। तो ये तीन नाम इसके होते हैं। ये क्या है? प्राइसिंग स्ट्रैटेजी है जहाँ पे एक कंपनी सेट करती है प्राइस ऑफ इट्स प्रोडक्ट और सर्विस, यानी कि जो भी प्रोडक्ट या सर्विस वो दे रहा है उसका प्राइस वो सेट करती है, और उसको किसके बे-, क्या करके सेट करती है, based on the cost of production, यानी कि जो भी उसने प्रोडक्ट को बनाने में खर्चा किया है, जो भी कॉस्ट वो लेकर के आया है। जैसे कि लेट्स सपोज जिस मोबाइल फ़ोन में आप ये वीडियो देख रहे हैं, लैपटॉप में देख रहे हैं, जिस भी डिवाइस में देख रहे हैं, उस डिवाइस को बनाने में यानी कि उसका प्रोडक्शन किया गया, उसको बनाया गया, एंड उसको बनाने में अब जितना खर्चा आया है पहले तो उसके कॉस्ट जान ली जाएगी, उसके बाद यहाँ पे देखा जाएगा कि क्या प्रॉफिट मार्जिन मुझे सेट करना है, एंड then ये बात देखी जाएगी कि कितना मुझे प्रॉफिट, अ, मतलब कितना मैं इसको सेल करूँगा। लेट सपोज सौ रुपये का मेरा प्रोडक्ट बना, अब मैं जानती हूँ मुझे ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट तो चाहिए ही चाहिए, तो यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है, ऐड कर दूंगी, सॉरी माफ़ कीजिएगा, और उसके बाद अमाउंट आ जाएगा 120। तो यहाँ पे प्राइसिंग मैं अपने प्रोडक्ट की रखूँगी 120 रुपीज़, ठीक है। सो यहाँ पे ये अप्रोच आपकी इसमें अप्रोच में इन्वॉल्व होता है कि आप एक मार्कअप यानी कि अपना प्रॉफिट जो है कॉस्ट में इंक्लूड करते हो, कॉस्ट में ऐड करते हो, ठीक है। कॉस्ट जो निकल के आ गई, कॉस्ट जैसे कि हमारी 100 रुपये की कॉस्ट है, इसमें आप क्या करोगे, अपना अमाउंट ऐड करोगे, कितना प्रॉफिट अर्न करना है, एंड then जो अमाउंट आएगा वो आपका सेलिंग प्राइस आप बना के मार्केट में बेचोगे। यहाँ पे एक ब्रेकडाउन होता है of the key aspect of case orient, ORIENTED PRICING, जो कि देखिए कुछ इस तरीके से है। COST ORIENTED PRICING जो है मेथड है, इसको हमने, अ, उसी बात को हमने यहाँ पे थोड़ा दूसरा लैंग्वेज में लिखा है बच्चे, ताकि अगर आपको वो समझ नहीं आती या फिर याद नहीं रहती, so you have one more option. COST ORIENTED, ORIENTED PRICING क्या है, एक मेथड है जहाँ पे सेलिंग प्राइस डिटरमाइन किया जाता है। कैसे डिटरमाइन किया जाता है, एक परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट आप जो है अपनी कॉस्ट में ऐड कर देते हो, जो कॉस्ट आपको प्रोडक्शन में लगी है उसमें आप अपना परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट ऐड करते हो, एंड इस तरीके से आप सेलिंग प्राइस डिटरमाइन कर लेते हो। कॉस्ट में इंक्लूड होता है दोनों वेरिएबल कॉस्ट यानी कि जो डायरेक्ट रिलेटेड कॉस्ट होते हैं, साथ ही साथ अन-, अ, जो है आपके नॉन वेरिएबल फिक्स्ड कॉस्ट या फिर आप कह लीजिए कि हर तरीके के कॉस्ट को यहाँ पे कंसीडर किया जाता है, कुछ भी नहीं छूटता, तो सारी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड कर ली जाती हैं। अब मेरिट क्या है इस आपके प्र-, अ, इस COST ORIENTED PRICING method के, तो सबसे पहला यहाँ पे बेनिफिट है कि ये बहुत सिंपल है, यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस कॉस्ट आपको पता चल गई कि ये बनाने में इतना सामान मे-, मेरा लगा है, इतने का खर्चा आया है, इसमें मैं अपना प्रॉफिट जोड़ लेता हूँ और जो है अपना सेलिंग प्राइस निकाल लेता हूँ। ये मोस्ट सिंपलेस्ट मेथड है आपका, आपकी प्राइसिंग करने का। सो COST ORIENTED PRICING जो है एक स्ट्रेट फॉरवर्ड और ईजी टू कैलकुलेट है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिनिमम मार्केट रिसर्च और या फिर एनालिसिस की ज़रूरत होती है, ज़्यादा रिसर्च भी नहीं चाहिए, ज़्यादा आपको जो है एनालिसिस भी नहीं करना। कॉस्ट रिकवरी इस वाले मेथड से जो है ये इंश्योर हो जाता है कि जो भी आपका कॉस्ट प्रोडक्शन में लगा है वो सारा का सारा कवर हो जाएगा, क्योंकि आपने उसको ध्यान में रखते हुए प्राइसिंग की है, उसको ध्यान में रखते हुए प्राइस का सेटअप किया है। इसीलिए यहाँ पे आप जो है आराम से ये बात ध्यान रहती है कि हाँ इसमें जो है आपका पैसा निकल के आ जाएगा, कॉस्ट रिकवरी वहाँ से निकल जाएगी। प्रिडिक्टेबल प्रॉफिट, ऑलरेडी आपको पता है कि ये प्रिडिक्टेबल प्रॉफिट है। आपने जब कॉस्ट निकाली 100 रुपये, आपने ऑलरेडी अपना प्रॉफिट मार्जिन सोच रखा था कि मुझे 20% का प्रॉफिट चाहिए। सो जो प्रॉफिट है that is also predictable कि भैया ये ऑलरेडी इतना प्रे-, अ, जो है प्रॉफिट मुझे आ जाएगा। 100 यूनिट्स बिकेंगी तो एक यूनिट का 20 रुपये, चलो किसी कोई ऐसा, अ, ग्राहक आ गया जो थोड़ा कम में ले गया, नुकसान हो गया, तो कर-, कहीं भी ना कर करके तो, तो 19% तो मेरा प्रॉफिट बन ही जाएगा। सो यानी कि प्रॉफिट इज ऑल्सो प्रिडिक्टेबल। तो यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन आप खुद सेट करते हो, इसीलिए प्रॉफिट जो है प्री, प्री डिटरमाइंड है। कंपनीज जो है उनके पास एक बेटर आइडिया होता है of the profit they will earn on each sale, sale sorry. Next is demerit और डिसएडवांटेजेस। सबसे पहले lack of consideration of market conditions. यहाँ पे मार्केट की कंडीशंस का ध्यान नहीं रखा जाता। लेट सपोज आपने सौ रुपये का प्रोडक्ट बनाया, बीस परसेंट मार्जिन अपना एड ऑन कर लिया, वन ट्वेंटी में आप बेच रहे हो, बट मार्केट की कंडीशन ही ख़राब है। मार्केट में जो है लेट सपोज जैसे कि श्रीलंका का टाइम जब बहुत बुरा हो गया था अब, अ, कुछ टाइम पहले, तो वहाँ पे क्या था कि मार्केट की कंडीशन वॉज नॉट वेल, तो वहाँ पे क्या है कि लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा, तो फिर आपका प्रोडक्ट कोई क्यों खरीदेगा, चाहे आप सस्ते में ही क्यों ना बेच रहे हो। अगर उनके पास इतना पैसा है कि वो सिर्फ एसेंशियल चीज़ें ले सकते हैं, तो यानी कि मार्केट कंडीशंस जानना बहुत ज़रूरी है कि मार्केट में डिमांड क्या है। मार्केट में डिमांड ही नहीं है और आप प्रोडक्ट बनाए जा रहे हो, ये मेथड जो है यहाँ पे इसमें ये सब चीज़ें कंसिडर नहीं की जाती कि मार्केट में क्या डिमांड चल रही है, कंपटीशन क्या है, कंज्यूमर्स का, अ, क्या इच्छा है पे करने की, कंज्यूमर कितना पे करना चाहते हैं, कॉम्पिटिटर कितना मांग रहे हैं, कॉम्पिटिटर कितना चार्ज कर रहे हैं। Next is potential for over pricing और अंडर प्राइसिंग। इसकी वजह से कई बार क्या होता है, ओवर प्राइसिंग और अंडर प्राइसिंग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओवर प्राइसिंग मीन्स जो कि होना चाहिए उससे ज़्यादा या फिर उससे कम कर देना, यानी अंडर प्राइसिंग। अगर कॉस्ट एस्टिमेशन आपने इनएक्यूरेट की है, अगर आपने कॉस्ट ही गलत निकाल दी, लेट सपोज आप कोई खर्चा डालना भूल गए, कंसीडर करना भूल गए, जिसकी वजह से कॉस्ट ही गलत आ गई है, तो उस सिचुएशन में आप अपना प्राइस गलत सेट कर बैठोगे, या फिर आपने कुछ ज़्यादा ही खर्चे डाल लिए हैं जो नहीं ऐड ऑन होने चाहिए वो भी डाल लिए हैं, और तो इसकी वजह से आप ओवर प्राइसिंग कर बैठोगे। Next is ignoring value perception. यहाँ पे आप इग्नोर करते हो the perceived value of the product by customers, कि भाई कस्टमर्स के द्वारा क्या परसीव्ड वैल्यू है, जो कि एक क्रूशियल फैक्टर होता है जब आप अपना प्राइस डिटरमाइन कर रहे हो। ओके बच्चे, नेक्स्ट इज सपोज एक कंपनी है जो कि मैन्युफैक्चर, ये वही एग्जांपल दे रखा है कि भाई आपने जो है सौ किसी चीज़ को बनाने में सौ रुपये लगाए तो आप कितना प्रॉफिट उसमें ऐड ऑन करोगे एंड देन आप उसकी प्राइसिंग कर लोगे। Okay guys, let's see you in the next video. Till then, take care of yourself and take care of your health. Bye. अरे बाय, अरे बंद हो जा भाई।